नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के साढ़े चार लाख किसानों के खाते में पीएम फसल बीमा का हुआ भुगतान। Jharkhand के साढ़े चार लाख किसानों के खाते में फसल बीमा का 400 करोड़ रुपए चला गया है। शेष दो लाख किसानों को खाते में फसल बीमा की राशि देने की तैयारी बीमा कंपनियां ने की है। किसानों का खरीफ 2018 से लेकर रबी 2019-20 तक का पैसा बकाया था। बता दें, बीमा कंपनियों को प्रीमियम का पैसा नहीं मिलने के कारण किसानों को बीमा का पैसा नहीं दिया जा रहा था। वर्तमान सरकार ने किसानों को सही समय पर लाभ नहीं मिलने के कारण फसल बीमा कराने से मना कर दिया था। इसके बाद केंद्र सरकार ने राज्य और बीमा कंपनियों के बीच मध्यस्थता की है। इसमें तय हुआ था कि राज्य सरकार बीमा कंपनियों का बकाया प्रीमियम देगी, जिसके बाद बीमा कंपनी किसानों को खाते में राशि देगी। बता दें, सहकारिता विभाग के अनुसार पूरे देवघर जिले में तिहत्तर हजार एक सौ पंद्रह किसानों ने पीएम फसल बीमा कराया था, जिसमें 12 अप्रैल तक कुल चौंसठ हजार पचास किसानों को एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए का भुगतान हो चुका है। देवघर एम्स में लगी भीषण आग। देवघर एम्स परिसर के निर्माणाधीन भवन में गुरुवार को आग लग गई है। हालांकि इस आग पर काबू पा लिया गया है। बताया गया है कि देवघर एम्स के बी ब्लॉक के निर्माणाधीन बिल्डिंग के पास आग लगी। दरअसल निर्माणाधीन हिस्से में कुछ कचरा रखा था, जिसमें अचानक आग लग गई। मौके पर मौजूद कर्मियों ने जेसीबी की मदद से कचरा को रौंद कर और पानी डालकर आग बुझाया है। बताया जा रहा है कि दमकल वाहन के पहुंचने से पहले ही आग पर काबू पा लिया गया था। वहीं इस मामले पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने जांच के आदेश दिए हैं। मिली जानकारी के अनुसार जिस भवन में निर्माण कार्य चल रहा था, उसके नीचे जमा कचरे प्लास्टिक के ढेर में आग लग गई। देखते ही देखते कचरा धू धू कर जलने लगा, जिससे आग की लपेट और धुआं खूब ऊंची उठाई देखने लगी। मौके पर मौजूद कर्मियों ने जेसीबी की मदद से कचरे को रौंदा और पानी डालकर आग बुझा दिया है। पूजा सिंघल के बाद Jharkhand के आईएएस छवि रंजन पर ईडी का शिकंजा। प्रवर्तन निदेशालय ने Ranchi के पूर्व उपायुक्त और आईएएस अधिकारी छवि रंजन पर कानूनी शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। Ranchi के बरियातू स्थित सेना के कब्जे वाली जमीन के अवैध तरीके से खरीद बिक्री मामले में ईडी ने गुरुवार सुबह तीन राज्यों के बाईस ठिकानों पर छापेमारी की है। ईडी ने Jharkhand के Ranchi और जमशेदपुर के अलावा बिहार के गोपालगंज और बंगाल के कोलकाता में छापेमारी की। यह सभी ठिकाने Ranchi के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन, उनके कार्यालय पदस्थापित रहे चार अंचलाधिकारी, उनके रिश्तेदार, कुछ जमीन माफिया और जगत बंधु टी एस्टेट के संचालक से संबंधित है। बता दें, पूजा सिंघल के बाद छवि रंजन Jharkhand के दूसरे आईएएस अधिकारी हैं जिन पर ईडी का छापा पड़ा है। Jharkhand में सूखा राहत के लिए आ रहे फर्जी आवेदन। सूखा राहत के लिए कराए गए ऑनलाइन आवेदन में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी और फर्जीवाड़ा होने की आशंका सरकार को है। इसको लेकर राज्य सरकार ने गंभीरता से लिया है। बता दें, कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग ने जहां भी गड़बड़ी की आशंका की है उसकी जांच कराने को कहा।
पाकुड़ जिले में कराए गए जांच में भूमिहीन किसान की श्रेणी सी में किए गए अस्सी हजार आवेदन में से चौहत्तर हजार गलत पाए गए हैं। वहां इस श्रेणी में मात्र तीन हजार के आसपास आवेदन ही सही पाए गए, जिसके बाद सरकार ने कई जिलों को आवेदन का भौतिक सत्यापन करने को कहा। बता दें, पाकुड़ जिला प्रशासन ने प्राप्त आवेदन में दिए गए आधार कार्ड के बाद पता का सत्यापन कराया था। इसमें सत्तर हजार से अधिक पते पर लोग नहीं मिले हैं। शिबू सोरेन से जुड़े मामले में दिल्ली एचसी में सुनवाई 22 मई को। Jharkhand के दिसोम गुरु और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन से जुड़े लोकपाल मामले में दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। गुरुवार को इस मामले में अदालत में आंशिक रूप से सुनवाई की गई। जानकारी हो कि इस मामले में अगली सुनवाई 22 मई को तय की गई है। जानकारी हो कि इस मामले में पिछली सुनवाई के दौरान अदालत की ओर से आय से अधिक संपत्ति मामले में शिबू सोरेन के खिलाफ लोकपाल के सामने कार्रवाई पर रोक लगा दी गई थी। साथ ही जानकारी यह भी मिली है कि शिबू सोरेन ने अधिकार क्षेत्र के आधार पर केंद्रीय जांच एजेंसी को प्रारंभिक जांच की कार्रवाई और आदेश को चुनौती दी है। अब ऐसे में 22 मई का दिन बहुत ही बड़ा माना जा रहा है। गढ़वा के पूर्व विधायक सत्येंद्र नाथ तिवारी सड़क दुर्घटना में घायल। गढ़वा जिले के शाहपुर मार्ग पर गुरुवार को पूर्व विधायक सत्येंद्र नाथ तिवारी और उनके बॉडीगार्ड दिलीप सिंह स्कॉर्पियो दुर्घटना में घायल हो गए। दोनों को इलाज के लिए गढ़वा सदर अस्पताल में भर्ती किया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उनकी गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए Ranchi रेफर कर दिया गया। बता दें, इस दौरान एम्बुलेंस में डॉक्टर टी पीयूष को उनकी रास्ते में देखभाल करने के लिए भेजा गया है। घटना के संबंध में बताया गया है कि पूर्व विधायक सत्येंद्र नाथ तिवारी ने मेदिनीनगर से अपने स्कॉर्पियो पर दो बॉडीगार्ड के साथ गढ़वा आ रहे थे। इसी दौरान झूरा पेट्रोल पंप के पास एक पिकअप वैन सामने आ गया और उसे बचाने के दौरान उनकी स्कॉर्पियो अनियंत्रित होकर एक पोल से टकराते हुए खेत में चला गया। आठवीं बोर्ड परीक्षा शुरू, धनबाद में पैंतीस हजार विद्यार्थी शामिल। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की आठवीं बोर्ड की परीक्षा आज से होगी। इसके लिए धनबाद में 122 केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा ओएमआर सीट पर दो पालियों में ली जाएगी। बता दें, पहली पाली सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से अपराह्न एक बजे तक और दूसरी पाली अपराह्न दो बजे से शाम पाँच बजे तक होगी। परीक्षा में करीब छत्तीस हजार परीक्षार्थी शामिल होंगे। इधर नौवीं बोर्ड की परीक्षा बुधवार को संपन्न हो गई है। आज परीक्षा में पाँच सौ अड़तालीस विद्यार्थी अनुपस्थित रहे। परीक्षा दो पालियों में हुई है। इसमें कुल उनतीस हजार सात सौ बाईस परीक्षार्थी उपस्थित थे। परीक्षा शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो गई है। पाकुड़ में मिजिल्स रूबेला टीकाकरण अभियान शुरू। खसरा की रोकथाम को लेकर पाकुड़ जिला मुख्यालय समेत सदर प्रखंड के इलाकों में बुधवार 12 अप्रैल 2023 से टीकाकरण का कार्य शुरू कर दिया गया है। एक माह तक चलने वाले अभियान का शुभारंभ डीडीसी शहीद अख्तर ने कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय से किया। इस दौरान उप विकास आयुक्त की उपस्थिति में सौ छात्राओं को खसरा रूबेला का टीका दिया गया। इस मौके पर उप विकास आयुक्त ने इस अभियान की शुरुआत करते हुए कहा है कि मिजिल्स रूबेला एक जानलेवा बीमारी है। इसकी रोकथाम के लिए जिला प्रशासन पाकुड़ पूर्ण रूप से सतर्क एवं तैयार है। उन्होंने कहा है कि भारत सरकार ने इस वर्ष मिजिल्स रूबेला के उन्मूलन के लिए लक्ष्य निर्धारित किया है। इसमें नौ महीने से लेकर पंद्रह साल तक के जिले के लगभग तीन लाख चौंतीस हजार बच्चों का एमआर टीकाकरण निर्धारित है।
Jharkhand के 307 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र अर्जुन मुंडा हुए शामिल। Jharkhand सहित देश भर के इकहत्तर हजार पाँच सौ छह युवाओं को पीएम नरेंद्र मोदी ने नियुक्ति पत्र सौंपी है, जिसमें Ranchi में पीएम रोजगार मेला के तहत Jharkhand के 307 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। बता दें, भारत सरकार के द्वारा चलाए जा रहे रोजगार मेला के तहत गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand सहित देश भर के इकहत्तर हजार पाँच सौ छह युवाओं को नियुक्ति पत्र दी है। दस लाख युवाओं को रोजगार देने के अभियान के तहत इस चौथी रोजगार मेला में Jharkhand के 307 चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। राजधानी स्थित सीसीएल दरभंगा हाउस सभागार में इस मौके पर पीएम नरेंद्र मोदी के ऑनलाइन कार्यक्रम आयोजित हुए, जिसमें केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने सांकेतिक रूप से 25 युवाओं को नियुक्ति पत्र दी है। Jharkhand में कोरोना वैक्सीन की किल्लत। Jharkhand में कोरोना टीकाकरण बंद है क्योंकि कोरोना वैक्सीन उपलब्ध नहीं है। बता दें, राज्य में इकहत्तर लाख से अधिक की आबादी ने वैक्सीन का दूसरा डोज नहीं लिया है। केंद्र सरकार से पचास हजार डोज वैक्सीन की मांग की गई है, लेकिन वह अब तक पूरी नहीं हुई है। बता दें, ओमिक्रॉन का नए सब वेरिएंट X B B one point one six इन दिनों भारत में तेजी से कोरोना संक्रमण फैला रहा है। Jharkhand भी कोरोना के इस वेरिएंट के संक्रमण से अछूता नहीं है। Jharkhand में एक से डेढ़ महीने पहले तक कोरोना का एक भी केस नहीं था, लेकिन पिछले एक पखवाड़े में कोरोना के मामले तेजी बढ़े हैं। राज्य में एक्टिव केस की संख्या 120 के आंकड़ों को पार कर गया है। वहीं राज्य के 24 में से 14 जिले में कोरोना संक्रमित मिल चुके हैं। सबसे अधिक केस Ranchi में है। कुख्यात नक्सली मुनेश्वर गांझू एनआईए रिमांड पर। Jharkhand के कुख्यात नक्सली कमांडर रविंद्र गांझू दो खास सहयोगी मुनेश्वर गांझू और गोविंद बिरजिया को एनआईए ने रिमांड पर ले लिया है। 14 अप्रैल तक दोनों से पूछताछ होगी। ऑपरेशन बुलबुल के दौरान दोनों की गिरफ्तारी हुई थी। बता दें, Jharkhand पुलिस के वांटेड लिस्ट में शामिल कुख्यात नक्सली कमांडर रविंद्र गांझू के दो खास सहयोगी को एनआईए ने रिमांड पर लिया। 14 अप्रैल तक दोनों से एनआईए पूछताछ करेगी। Jharkhand के नक्सल प्रभावित पेशरार थाना क्षेत्र के रहने वाले कुख्यात नक्सली मुनेश्वर गांझू और गोविंद बिरजिया को एनआईए ने रिमांड पर लिया है। गोड्डा में शीतला माता की प्रतिमा तोड़े जाने के बाद तनाव। असामाजिक तत्वों द्वारा शीतला माता की प्रतिमा विखंडित करने के बाद ग्रामीणों में आक्रोश व्याप्त हो गया है। पुलिस को सूचना मिलते ही गांव पहुंची और गांव में कैंप किया है। फिलहाल स्थिति नियंत्रण में है। पुलिस का कहना है कि जल्द ही प्रतिमा को विखंडित करने वाले लोग गिरफ्त में होंगे। पूछताछ और अनुसंधान जारी है। फिलहाल उक्त स्थान पर नई प्रतिमा लगाने की कवायद की जा रही है। बता दें, पोडैयाहाट प्रखंड अंतर्गत नौडीहा पंचायत के रेलवे क्रॉसिंग के समीप स्थापित शीतला मां की प्रतिमा को अज्ञात लोगों ने विखंडित कर दिया है। सिविल कोर्ट के वकीलों ने जमशेदपुर में वकील को हथकड़ी पहनाने का किया विरोध। सिविल कोर्ट के वकीलों ने जमशेदपुर में वकील चंदन चौबे को गिरफ्तार करने के बाद हथकड़ी पहनाने की कड़ी निंदा की है। अधिवक्ताओं ने गुरुवार को अधिवक्ता संघ भवन के सामने विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। अधिवक्ता संघ के अध्यक्ष राजमणि प्रसाद ने कहा है कि पुलिस ने बिना किसी कारण के अधिवक्ता चंदन चौबे को गिरफ्तार किया और हथकड़ी लगाकर जेल भेजा। यह बहुत ही निंदनीय है और पूरा अधिवक्ता समाज इसका विरोध करता है।
लालू यादव की सजा बढ़ाने की मांग। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें और बढ़ सकती है। Jharkhand हाईकोर्ट में गुरुवार को चारा घोटाले मामले में लालू प्रसाद यादव की सजा बढ़ाने की याचिका पर सुनवाई हुई। इस मामले में जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद और जस्टिस सुभाष चंद्र की खंडपीठ ने इस मामले को सक्षम बेंच में भेजने का निर्देश दिया है। बता दें, पिछली सुनवाई के दौरान अदालत ने सीबीआई और लालू के अधिवक्ता से पूछा था कि जब इस मामले में लालू की अपील एकल पीठ में सुनवाई के लिए लंबित है तो क्या खंडपीठ इस मामले की सुनवाई कर सकती है। आज सुनवाई शुरू होते ही अदालत ने इसे दूसरी अदालत में भेजने का निर्देश दे दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.